नमस्कार, आप देख रहे हैं yournewdirection YouTube channel. आज के इस वीडियो में आपको बड़ी भर्तियों की जानकारी मिलेगी। उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती से संबंधित बेसिक शिक्षा विभाग ने पूरा रिक्त सीटों का जो डेटा है वो यहाँ पर जारी कर दिया है। इसके लिए प्रश्न नोट भी जारी कर दिया है। वहीं पर हम संतानवे हज़ार नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती, बारह हज़ार चार सौ साठ UPSI ReExam और चयन बोर्ड के द्वारा जारी महत्वपूर्ण नोटिफिकेशन के बारे में भी बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले बात करेंगे उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में। ये अभी अभी जारी हुआ है प्रेस नोट, जहां पर बताया गया कि माननीय मुख्यमंत्री जी के निर्देशानुसार उनहत्तर हज़ार सहायक अध्यापक की जो प्रक्रिया है वह सकुशल एवं पूर्ण पारदर्शिता के साथ संपन्न कराई गई है। ठीक है, यहाँ पर उन्होंने बताया कि, अ, यहाँ पर देख सकते हैं नियम और जो भी अनुपालन है वो सभी चीज़, जनपद की वरीयता, अन्य चीज़ें, श्रेणीवार रिक्त पद, ये जो आधिकारिक वेबसाइट है यहाँ पर प्रकाशित की गई थी, यहाँ से आप देख सकते हैं। ये भी यहाँ पर इन्होंने बताया। उसके बाद इन्होंने कहा कि सहायक अध्यापक का जो पद है वो जनपदीय संवर्ग का है। उनहत्तर हजार सहायक अध्यापक भर्ती प्रक्रिया में जनपदवार श्रेणीवार जो आरक्षित पद थे वो चौंतीस हजार पाँच सौ नवासी थे। अन्य पिछड़ा वर्ग के अठारह हजार पाँच सौ अंठानवे, अनुसूचित जाति में चौदह हजार चार सौ उनसठ और अनुसूचित जनजाति के तेरह सौ चौवन पद निकाले गए थे। ठीक है, इसके बाद यहाँ पर कुछ क्षैतिज आरक्षण थे, जैसे कि आप देख सकते हैं भूतपूर्व सैनिक, स्वतंत्रता संग्राम सेनानी, दिव्यांग, महिला, ऐसे लोगों को यहाँ पर कुछ क्षैतिज आरक्षण दिए गए। ये सभी चीज़ें यहाँ पर बताई गई। उसके बाद यहाँ पर आज जाकर इतने प्रदर्शन के बाद चीज़ें स्पष्ट की गई हैं। आप स्क्रीन पर देख सकते हैं कि इन्होंने सीटों की पूरी जानकारी दे दी कि उनहत्तर हजार सीटों को अंतिम चयन सूची किस प्रकार से बनाई गई। कहा गया कि जो अनारक्षित के छात्र थे वो थे चौंतीस हजार पाँच सौ नवासी सीटें थी, जिसमें से बीस हजार तीन सौ एक लोगों को यहाँ पर चयन किया गया। ठीक है, अनारक्षित में यानी कि माइनस भाई चौदह हजार दो सौ पिचासी सीटें। अन्य पिछड़ा वर्ग की अठारह हजार पाँच सौ अंठानवे सीटें थी, लेकिन सिलेक्शन किया गया इकतीस हजार दो सौ अट्ठाईस ओबीसी छात्रों का, प्लस हो गई यहाँ पर जो है ए, यहाँ पर देखिए बारह हजार छह सौ तीस। अनुसूचित जाति की चौदह हजार चार सौ उनसठ थी, जिसमें सत्रह हजार दो सौ साठ का सिलेक्शन हुआ, प्लस हो गई दो हजार आठ सौ एक। अनुसूचित जाति की तेरह सौ चौवन थी, केवल दो सौ ग्यारह अभ्यर्थी आए, माइनस वही ग्यारह सौ तैंतालीस। इस तरह से इन्होंने सीटों का स्पष्टीकरण दिया और कहा कि उनहत्तर हजार के सापेक्ष उनहत्तर हजार सीटों की जो नियुक्ति है वो यहाँ पर दे दी गई है। ठीक है, अब ये जो यहाँ पर प्लस हुए हैं इन्हीं को यहाँ पर जोड़ा गया है, तो वही यहाँ पर जुड़ गए हैं, वो अनारक्षित में चले गए, यहाँ पर स्पष्ट किया गया। आप देख सकते हैं कि इस तरह से पिछड़ा वर्ग के लिए जो निर्धारित थी सीटें अठारह हजार पाँच सौ अंठानवे पदों के सापेक्ष इकतीस हजार दो सौ अट्ठाईस अन्य पिछड़ा वर्ग के अभ्यर्थी जनपद आवंटन सूची में सम्मिलित हैं।
जिसमें से बारह हजार जो छह सौ तीस अभ्यर्थी हैं वो अनारक्षित श्रेणी में गए हैं। अब इसमें एमआरसी यानी आरक्षित श्रेणी के ऐसे अभ्यर्थी जिन, जिनका चयन उनके गुणांक के आधार पर अनारक्षित श्रेणी में किया गया के कारण वे चयनित हुए हैं। सभी चीजें यहाँ पर साफ तौर पर स्पष्ट कर दी गई और साथ में कह भी कह दिया गया कि माननीय राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग के समक्ष कतिपय अभ्यर्थियों द्वारा भर्ती प्रक्रिया के संबंध में शिकायत की गई थी। प्रकरण में माननीय राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग द्वारा सुनवाई की तिथियों में शासन विभाग के अधिकारियों द्वारा उपस्थित होकर तदात्मक आख्या सहित विभाग का पक्ष प्रस्तुत किया गया। माननीय राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग द्वारा प्रकरण में किसी भी बिंदु का सूचना मांगे जाने पर विभाग द्वारा समुचित आख्या उपलब्ध करा दी जाएगी। यानी कि आज के इस प्रश्न नोट में सरकार ने यह दिखाने का यहाँ पर प्रयास किया कि उनहत्तर हजार के सापेक्ष श्रेणीवार जो रिक्त सीटों का यहाँ पर नियुक्ति है वो छात्रों को दी गई है। ये यहाँ पर सफाई दी गई है इस प्रश्न नोट के आधार पर। अब इससे यह तय होता है कि जो अब आरक्षित वर्ग को सीटें मिलने जा रही हैं वो 6000 ही मिलेंगी, ठीक है। अब इसमें देरी हो रही है, बताया गया है जैसा कि 3 तारीख तक यानी कि कल ये लिस्ट आपको देखने को मिल सकती है। तो जैसे इसकी अपडेट आएगी हम आपको जरूर देंगे, उसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लें। बात करते हैं संतानवे हजार नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती की। कल यहाँ पर जो भी छात्र हैं वो हजारों की संख्या में लखनऊ की सड़कों पर अंतिम प्रहार करने जा रहे हैं। जी हाँ, 3 जनवरी को सत्तानवे हजार नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती की मांग को लेकर यहाँ पर छात्र बड़ा प्रदर्शन करने जा रहे हैं, ऐसी सूचना है। सत्रह हजार का यहाँ पर जो नियुक्ति होने जा रही है नई शिक्षक भर्ती, वो यहाँ पर स्वीकार नहीं करने वाले हैं। उनकी मांग है उनको सत्तानवे हजार नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती दी जाए। इसी क्रम में ये कल अंतिम प्रहार करने जा रहे हैं लखनऊ की सड़कों पर, क्योंकि आने वाली 10 तारीख से लगभग आचार संहिता लगने की प्रबल संभावनाएं बताई जा रही हैं। क्योंकि 5 जनवरी 2022 को चुनाव आयोग की अहम बैठक है, प्रेस कॉन्फ्रेंस है। हो सकता है कि उस दिन जो चुनाव की तारीखें हैं घोषित हो जाएं, और अगर चुनाव की तारीखें घोषित होती हैं तो आचार संहिता तुरंत से तुरंत यहाँ पर लग जाएगी। चयन बोर्ड की तरफ से एक प्रेस विज्ञप्ति जारी की गई है। इस विज्ञप्ति में आप देख सकते हैं, बताया गया जो विज्ञापन था 2013 का संस्था प्रधान का, वह बताया गया है ऑफलाइन आवेदन को टंकित कराकर अभ्यर्थियों के अवलोकनार्थ चयन बोर्ड की विज्ञप्ति जो संख्या थी ये आप देख सकते हैं, जो कि एक एक दो हज़ार बाईस द्वारा वेबसाइट पर दोबारा से प्रदर्शित की गई है। यहाँ पर अभ्यर्थी देख ले कि जो सूची प्रकाशित हुई है उनके द्वारा भरे गए आवेदन के अनुरूप वो है, कोई त्रुटि तो नहीं है, क्योंकि त्रुटि में उनको सुधार करने का अंतिम मौका दिया गया है। आठ एक दो हज़ार बाईस तक ये अपने त्रुटि में सुधार कर सकते हैं। सुधार इनको ऑनलाइन करना है। देखिए, ऑनलाइन प्रदर्शित सूचना अभ्यर्थियों द्वारा भरे गए आवेदन के अनुसार नहीं होने पर जहां त्रुटि है उसे साक्ष्य सहित ऑनलाइन शुद्ध किया जाना है। इसे नवीन आवेदन लेने की सूचना न समझें, यानी कि यहाँ पर नए छात्र आवेदन नहीं कर सकते, जिन्होंने आवेदन किया है वो केवल सुधार कर सकते हैं, लेकिन उसका आपको साक्ष्य देना होगा, ठीक है। और यह विज्ञापन है तीन ऑब्लिक दो हज़ार तेरह संस्था प्रधान का। तो जो भी छात्र हैं वो जरूर से जरूर यहाँ पर सुधार कर लें, क्योंकि अंतिम मौका यहाँ पर आपको सुधार करने का दिया जा रहा है, इसके बाद सुधार का मौका नहीं मिलेगा।
यहाँ पर पॉइंट्स में कुछ महत्वपूर्ण सूचनाएं और भी बताई गई हैं जो कि आप स्क्रीन पर सभी चीज़ें देख सकते हैं। ठीक है, त्रुटि के सुधार के अलावा यहाँ पर अन्य चीज़ें हैं, जैसे कि आवेदन करने वाले जो भी विज्ञापित संस्था के दो ज्येष्ठतम अध्यापकों के लिए शैक्षिक अर्हता और शिक्षण का अनुभव विज्ञापन इकतीस बारह दो हज़ार तेरह में गई थी। वो सूचना के अनुसार चयन बोर्ड में आवेदन पत्र प्राप्त करने की जो अंतिम तिथि है वो पच्चीस फरवरी दो हज़ार चौदह तक ही केवल मान्य की गई थी। वहीं पर विज्ञापन संख्या इकतीस को जो जारी हुआ था दो हज़ार तेरह में, वो एक जुलाई दो हज़ार चौदह के अभ्यर्थी और जो भी अभ्यर्थिनी थी उनकी आयु कम से कम तीस वर्ष उस समय तक होनी चाहिए। और अन्य चीज़ें यहाँ पर बताई गई हैं, जैसे कि तीन संस्थाओं की अधिमानता आवेदन में भरे गए विकल्प के अनुसार ही भरना होगा। यदि संशोधित विज्ञप्ति में आवेदन भरे गए विकल्प की संस्था निरस्त हो गई तो वो आपको मान्य नहीं होगा। तो ये महत्वपूर्ण निर्देश है। निर्देश इस आ, आप चयन बोर्ड की आधिकारिक वेबसाइट से भी प्राप्त कर पाएंगे और जो भी सुधार है आप सुधार जाकर जरूर करें। जैसा कि दरोगा भर्ती में ReExam की लगातार छात्र मांग कर रहे हैं और पिछली जो धरना हुआ था वहां पर छात्रों पर एफआईआर केस भी किए गए थे और भी चीजें की गई थी, लेकिन इसके बाद भी छात्रों ने एक बार फिर से प्रयास किया है और जिलाधिकारी प्रयागराज को ये यहाँ पर नोट भी दिया है और लगातार मांग कर रहे हैं कि सीबीआई की जांच हो, यहाँ पर दोबारा से परीक्षा कराई जाए। इसी क्रम में छात्रों ने कुछ अपनी मांगों को यहाँ पर रखा है, जो कि आप देख सकते हैं कुछ तीन पॉइंट है। यहाँ पर पहला जो पॉइंट है, दरोगा भर्ती ऑनलाइन परीक्षा की सीबीआई समयबद्ध जांच कराई जाए। समयबद्ध जांच में धांधली की पुष्टि होने पर तत्काल पुनर्परीक्षा घोषित की जाए। धांधली में संलिप्त जितने भी अधिकारी समेत अन्य लोगों के विरुद्ध कठोर कार्रवाई जो कार्रवाई है वो की जाए। बताया गया है कि प्रदेश में चयन प्रक्रिया में भ्रष्टाचार और यहाँ पर भारी जातिवाद रोकने के प्रभावी कदम उठाए जाए और नकल माफियाओं को संरक्षण देने वाले जो भी सफेद पोश लोग हैं उनको चिन्हित करके उन्हें, उनके जो विरुद्ध है वो कानूनी कार्रवाई की जाए। ये तीन मांगों के साथ छात्र लगातार धरना दे रहे हैं और मांगों को अपनी रख रहे हैं और ये प्रयागराज जिलाधिकारी को ये ज्ञापन दिया है मांगों को पूरा करने के लिए। तो ऐसी ही लेटेस्ट अपडेट तुरंत प्राप्त करने के लिए अधिक से अधिक चैनल को सब्सक्राइब करें।